हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू डेली स्टडी, देखिया आज हम मोस्ट इंपोर्टेंट फ्रेजेस लेकर आया हूँ, जो आपके सेसी एक्जेम्स के लिए काफी इंपोर्टेंट होगा, तो चलिए सुरू करते हैं, पहला है फ्रेज, कैस इन ओन, कैस इन ओन का मतलब होता है फ फाइदा उठाया, तो आप ध्यान रिखेंगे कैस इन ओन का मतलब होता है फाइदा उठाना, चलिए आगे चलते हैं, अगला है, कनवर्षेंट वीद, कनवर्षेंट वीद का मतलब होता है जानकार, यानि को वैस वेक्ती जिसके पास जानकारी हो, उदहारं देखें, He is conversant with all rules वह सभी नियमों का जानकार है चलिए आगे चलते हैं अगला है cordon of cordon of का मतलब होता है घेरा करना उधारन देखें The police cordoned of the incident spot यानि कि पुलीस ने घाटना वाले अस्थान का घेरा किया आगे चलते हैं अगला है counton counton का दोस्तों मतलब होता है counton का निर्भर करना counton का क्या मतलब होता है निर्भर करना और उधारन देखें His victory counts on the support of the local leaders यानि कि उसकी जीत अस्थान्य नेताओं के समर्थन पर निर्भर करती है चलिए आगे चलते हैं अगला है crop app crop up का मतलब होता है पर कट होना उधारन देखें a new problem cropped up before them यानि कि उनके सामने एक नई समस्या पर कट हुई चलिए आगे चलते हैं अगला है अगला है draw up draw up का मतलब होता है तैयार करना उधारन देखें the government has drawn up a list of corrupt officers यानि कि सरकार ने भरस्ट अधिकारियों की एक list तैयार की है तो आप धिहान में रखेंगे draw up का मतलब होता है तैयार करना आगे चलते हैं अगला है embark on या upon embark on या upon का मतलब होता है कुछ नया या महत्वपूर्ण सुरू करना उधारन देखें the social service club embarked on a new project for the poor patients यानि कि समाज से भी कलब ने गरीब रोगियों के लिए एक नया project सुरू किया है तो आप धिहान में रखेंगे embark on या upon का मतलब होता है कुछ नया या महत्वपूर्ण चीजें सुरू करना तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगा भाई चीजे अगे इन नेक्ट वीडियो